Hello friends, welcome back to Mahira'z Kitchen. तो चलिए आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ किचन के कुछ टिप्स जो कि हम सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ये यूज़फुल है। और सबसे पहले करेंगे हम जो गैस का बर्नर होता है ना, इसे क्लीन करेंगे। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा गंदा हुआ है, तो इसे साफ़ करेंगे। पानी हम बॉयल करके लेंगे। मैंने दो गिलास पानी लिया हुआ है इसमें, और इसमें डालेंगे हम दो चम्मच मैंने लिया है बेकिंग सोडा, गर्म पानी में डालेंगे। और दो चम्मच मैंने लिया है नींबू का रस, यानी एक नींबू का रस। कोई भी डिटर्जेंट आप डाल सकते हैं, एक चम्मच मैंने डाला है डिटर्जेंट, या फिर आप जो भी डिश वॉश यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें डिप करके छोड़ देंगे, बर्नर को इसमें डिप कर देंगे। और मैं इसमें पंद्रह मिनट के लिए इसको छोड़ूंगी, आप चाहें तो आधे घंटे एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं, बट जब तक पानी गर्म हो तभी तक इसको हम छोड़ेंगे। उसके बाद इसे निकाल के हम वॉश करेंगे। तो ये देख सकते हैं पंद्रह मिनट हो चुका है। तो ये मैंने बर्तन बार लिया है, विम बार ले लिया है, और इसको इस तरह से ब्रश से या स्क्रबर से इसे क्लीन कर लें। ये देख सकते हैं अच्छे से ये क्लीन हो जाता है, और जो होल वगैरह बंद होते हैं ना वो भी खुल जाते हैं। तो ब्रश से लगा के, और थोड़ा सा मैं सोडा ले लेती हूँ, और गर्म पानी जो सोडा है बेकिंग सोडा, इसे लगा के हम क्लीन करेंगे ताकि ये अच्छे से क्लीन हो जाए। और उसके बाद इसके ऊपर नींबू लगा देंगे, इस तरह से चारों तरफ इसमें नींबू लगा देंगे। ये देख सकते हैं इसमें चमक भी आ गई और कलर भी आ गया है। तो ये दोनों को इसी तरह से हम क्लीन कर लेंगे। बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी हो जाता है ये क्लीन। स्क्रबर से इस तरह से साफ़ कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप, ये बहुत ही अच्छा सा क्लीन हो गया है। अब देख सकते हैं मैंने इसे वॉश कर लिया है। इसके बाद आप देखिए ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। ये देखिए जो आपको काला दिख रहा है ना, ये पहले से ही था ऐसे। तो ये देखिए दोनों बर्नर बिल्कुल साफ़ हो गए और पूरे जो होल है वो भी खुल जाते हैं इसमें। तो चलिए दूसरी टिप्स की तरफ चलते हैं। तो ये जो कप है, चाय के जो कप होते हैं ना, अंदर से आप देख सकते हैं ये चाय के दाग रह जाते हैं। कितना भी हम इसे साफ़ कर लें ये बिल्कुल भी साफ़ नहीं होते हैं। तो ये बहुत ज़िद्दी होते हैं ये दाग। तो इसको कैसे साफ़ करेंगे, तो जो मैंने बर्नर का जो पानी था ना वो मैंने इसमें डाल दिया है, गर्म वाला पानी। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने के बाद इसे मिक्स कर लेते हैं, और मिक्स करने के बाद इसे हम जब मिक्स कर लेंगे उसके बाद इसे हम छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए इसको। और मैं स्क्रबर ले ले रही हूँ और विम बार लगा के इसमें हम अच्छे से रब करेंगे, ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा, बहुत ही जल्दी क्लीन हो जाता है ये। तो ये देख सकते हैं आप अंदर से बिल्कुल साफ़ हो गया है। तो इसको स्क्रबर से थोड़ी देर आप इसको साफ़ करेंगे ना तो ये झट से साफ़ हो जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो दूसरा भी इसी तरह से हम साफ़ कर लेते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा जमे हुए दाग बहुत गंदे लगते हैं और ये जल्दी क्लीन भी नहीं होते हैं। तो बहुत ही आसानी से ये साफ़ हो जाते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इसे वॉश कर लिया है। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो, अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.